नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। एक रिटेल कैटेगरी का फेवरेट स्टॉक है जिसका नाम है Vodafone Idea. Vodafone Idea के स्टॉक पे वैसे तो मैं वीडियोस बनाता नहीं हूं और बाइंग की रिकमेंडेशन तो मैंने बहुत ही रेयर केस में दी है। इनफैक्ट बाइंग के लिए मैंने कभी बोला ही नहीं, मैंने सिर्फ ये बोला है कि आपके पास है, बैठे रहो, जो पैसा लगाया उसको ये समझ लो कि बनेगा तो बहुत बड़ा, अदरवाइज छूट जाएगा, खत्म हो जाएगा, बर्बाद हो जाऊंगा। अब आपकी कितनी कैपेसिटी है ऐसे इन्वेस्टमेंट की कि आप बर्बाद हो जाए तो भी आपकी वेल्थ पे फर्क ना पड़े, वो आपको डिसाइड करना है। और वो भी मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि कंपटीशन बोर्ड ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग Vodafone Idea खत्म नहीं होने देना, क्योंकि अगर Vodafone Idea खत्म हो गया तो कंपटीशन नहीं रहेगा। फिर आपके लिए मार्केट में दो प्लेयर हैं केवल, एक आपका एयरटेल, एक आपका जियो। ये नहीं हो सकता, एक प्लेयर खड़ा रहेगा। अब Vodafone Idea वो खड़ा प्लेयर है। अब क्या इसकी स्थिति सुधरेगी, टर्न अराउंड आएगा, ये आपको मुझे कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि बहुत हैवी डेट वाली कंपनी है। ठीक है, अब ये सब नेगेटिव दिख रहा है तो पॉजिटिव है कि खत्म नहीं होने देगी सरकार इसे। नई टेलीकॉम कंपनी स्टार्ट करना इतना आसान नहीं है, मोटा भाई के लिए ही आसान है, बाकी किसी के लिए नहीं। ठीक है, तो ये सारी चीजें कहती हैं कि आप ठीक एक छोटा मोटा पैसा लगा के भूल जाओ, लाइफ लॉन्ग अगर बन गया तो बन गया, नहीं बना तो गया, बात खत्म। अब आता हूं मैं इस कंपनी पे आज वीडियो क्यों बना रहा हूं, क्योंकि कुछ व्यूअर्स हैं कमेंट कर रहे हैं, आज इसमें एक मीटिंग है दो बजे कॉन्कॉल के, आप Board Meeting कह सकते हैं। मैं आपको बता दूं इस Board Meeting का कितना फर्क पड़ने वाला है और क्या है इसका मतलब, शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज में, सिंपल भाषा में समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले स्टॉक का प्राइस बता दूं। स्टॉक का प्राइस अभी आपके लिए Vodafone Idea का तेरह रुपए पिचहत्तर पैसे पे ट्रेड कर रहा है और स्टॉक में अराउंड अराउंड पच्चीस पैसे का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है आपको। अठारह करोड़ शेयर ट्रेड हुए हैं, यानी कि कोई बड़ा वॉल्यूम ट्रेड नहीं हुआ है, कोई बड़ा एक्शन नहीं हो रहा है। आज की जो मीटिंग है वो किस लिए है? आज की मीटिंग से पहले आपको याद दिलानी होगी जो फरवरी में मीटिंग हुई थी, यहाँ डेट भी लिखा, हाँ जी, ट्वेंटी सेवन्थ फरवरी को जो मीटिंग हुई थी, ट्वेंटी सेवन्थ फरवरी को भी मैंने वीडियो बनाई थी। आपको याद दिला दूं, वहां बोर्ड ने मीटिंग करी, मीटिंग करी थी फंड रेजिंग प्लान को लेकर। फंड रेजिंग प्लान अप्रूव हुआ पैंतालीस हजार करोड़ का, जिसमें से बीस हजार करोड़ लगभग इक्विटी और इक्विटी लिंक्ड इंस्ट्रूमेंट्स के द्वारा कंपनी जुटाएगी और पच्चीस हजार करोड़ आगे चलकर दोबारा से किसी ना किसी तरीके से, आई थिंक एनसीडी वगैरह के जरिए थी या किसी और चीज के जरिए थी, जुटाने की बात है। और ये पैंतालीस हजार करोड़ रुपए जुटाने की जो बात कंपनी ने करी है वो एकदम ऐसा है कि मैं भी आप सभी के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ कह दूं कि हम इतने रुपए जुटाएंगे। कैसे जुटाएंगे, कौन हमें देगा, कौन हम पे ट्रस्ट करेगा, इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं है। सेम Vodafone Idea का हाल था, इसीलिए Board Meeting से पहले शेयर भागा और Board Meeting के बाद शेयर टूटा था। आपको याद होगा 15-20% टूटा था, क्योंकि कंपनी ने तो कह दिया हम 45,000 करोड़ जुटाएंगे, कंपनी को पैसा देने के लिए कोई तैयार नहीं है। इस तरीके की अनाउंसमेंट फंड रेजिंग को लेकर अप्रूवल कंपनी पहले भी दे चुकी है। कंपनी 10,000 करोड़ का अगर अप्रूवल देती है तो 1000 करोड़ रुपए कंपनी को मुश्किल से मिलते हैं। ये इनका हिस्ट्री इतिहास रहा है। अब कंपनी ने 45,000 करोड़ बोला, 20,000 करोड़ इक्विटी लिंक्ड इंस्ट्रूमेंट्स के द्वारा बोला। अब उस 20,000 करोड़ को लेकर आज जो है, आज टुडे सेकेंड अप्रैल 2024, आज शेयर होल्डर्स का अप्रूवल आ जाएगा। ठीक है, शेयर होल्डर बेचारा बहुत सीधा होता है, वो अप्रूवल दे देता है, हर चीज पे दे देता है। तो शेयर होल्डर्स का अप्रूवल जैसे ही आ जाएगा, उसके बाद कंपनी डिसाइड करेगी कि ये जो पैसा है हम कैसे जुटाएंगे। यानी ये जो 20,000 करोड़ है इक्विटी के द्वारा जुटाएंगे, तो हमारे लिए क्या शेयर का भाव तय करेंगे कि इस भाव पे हम अपने इन्वेस्टर्स को या क्यूआईपी को या रिटेल को या खुद जो भी पार्टिसिपेट करना चाहता है उस पार्टिसिपेट में कौन किस भाव पे शेयर खरीदेगा और पैसा आएगा, सिंपल। अब तेरह रुपए पच्चीस पिचहत्तर पैसे का भाव है। अब कंपनी कहते हैं कि बारह रुपए पे आप शेयर खरीद लो हमारा, ठीक है, हम बारह रुपए ऑफर कर रहे हैं, तो बारह रुपए पे ये 20,000 करोड़ रुपए का निवेश आ जाएगा क्या? ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जिन्हें बारह रुपए पे स्टॉक आकर्षित लगता है, ये एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं। अगर लगता है वो पैसा लगाएंगे, कंपनी ने फंड रेज कर लिया, इक्विटी दे दी, बस दैट्स इट। इसमें कंपनी के प्रमोटर्स भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यही आज होने वाला है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। अब आप देख लो आपको लेना है नहीं लेना, मेरी तरफ से इस पे कोई राय नहीं है। क्लियर कट मैंने आपको ए टू जेड चीजें समझा दी हैं, आपका डिसीजन है। अब कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि लें ना लें, उनके लिए भाव सब कुछ होता है। कल को शेयर 10% चल गया तो वो कहेंगे यार ले लेता तो सही रहता, पैसा बन जाता। गलती से 10% गिर गया, अरे बेकार है तो बेकार है, ऐसे करेंगे। मैं आपको बता दूं, आपको चीजें पता होनी चाहिए। शेयर का प्राइस से आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। शेयर के प्राइस को आप देख लो, आप लॉस में कंपनी है, 70,000 करोड़ का मार्केट कैप है, 2.5 लाख करोड़ का कर्ज है, क्या करोगे आप? मुनाफा कंपनी करती नहीं है। शेयर का प्राइस तो यार मार्केट खुली है, शेयर में लिस्टेड है मार्केट में, वो तो ट्रेड करेगा ही करेगा, उसमें तो खरीद बेच होगी ही होगी, समझ रहे हो, उसको आप नहीं रोक सकते। तो उसे देख के खुश या दुखी मत हो, अपनी हेल्थ को खराब मत करो। आपको इन्वेस्टमेंट लगती है, आप लगाओ पैसा और भूल जाओ, बस मैं यही कह रहा हूं। आप 1000 रुपए भूलने की दम रखते हो तो 1000 रुपए लगाओ केवल, आप 10,000 भूलने की दम लगते हो 10,000 लगा दो, उसको फिर चेक मत करो आज शेयर का भाव क्या है, या तो सौ डेढ़ सौ रुपए अगर फ्यूचर में हुआ हुआ, नहीं हुआ तो खत्म। अब आप ये देखो ना, एक एक दिन में बीस-बीस परसेंट कितनी बार भागा स्टॉक, 6 रुपए से स्टॉक 20 रुपए तक गया, 20 से वापस 13 पे आ गया। लेकिन अगर मैं इसकी जर्नी की बात करूं तो पाँच साल में वहीं का वहीं खड़ा है, दस साल में पूरा खत्म है, दो साल में एक साल में पैसा बना के दिया है इन्वेस्टर्स को, ठीक है। तो अब आपके ऊपर डिपेंड करता है क्या करना है। मैंने डिटेल्स दे दी है, आज ऐसा कुछ स्पेशल नहीं होने वाला है। वही जो अनाउंसमेंट हुई थी सत्ताईस फरवरी को, उस पर पोस्ट अप्रूवल आ जाएगा आज शेयर होल्डर्स का, उसके बाद कंपनी डिसाइड करेगी किस तरीके से फंड रेज करना है, और जो भी डिटेल्स आएंगी मैं आपके साथ डिस्कस कर दूंगा। इस बीच में कुछ इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट आएगा तो आपके लिए हम खुद सबसे पहले वीडियो बनाएंगे। होप आपको मैं सही जानकारी दे पाया हूँ और आपको समझ भी आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.